नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं बता दूं कि कुछ दिन पहले जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने tentative calendar of examination for the year of 2021-22 के लिए जारी किया था, यानी कैलेंडर जारी किया था एसएससी ने, और इसमें बताया था कि किस दिन कौन सा एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन निकलेगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि सीजीएल का तो एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन 23 दिसंबर से एग्ज़ाम फॉर्म भराना स्टार्ट हुआ था, जबकि 23 जनवरी तक इसका लास्ट डेट था और एग्ज़ाम इसका जो होगा अप्रैल में होगा। लेकिन हम लोग इस वीडियो के माध्यम से बात करने जा रहे हैं कि आपका जो SSC CHSL का जो एग्ज़ाम होता है, जो टेन प्लस टू लेवल के लिए, यानी जो, जो इंटर पास कर पास आउट होते हैं, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो इसके लिए जो ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होगा उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं combined higher secondary ten plus two level यहाँ पे लिखा हुआ है, और इसका जो कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा टीयर वन का, वो फेज़ वन का जो होगा उसके बारे में ExamDate यहाँ पे मई में बताया गया है, जबकि इसका जो नोटिफिकेशन एडवर्टाइजमेंट निकलेगा यानी ऑनलाइन फॉर्म भराना स्टार्ट होगा वो एक फरवरी से होगा। ठीक है, तो आज हमारा कितना तारीख हो गया, आज हमारा उनतीस जनवरी हो गया। ठीक है, तो उनतीस जनवरी के बाद तीस जनवरी और इकतीस जनवरी, यानी दो दिन के बाद जो है SSC CHSL का ऑनलाइन फॉर्म भराना स्टार्ट हो जाएगा। और ये एक फरवरी 2022 से स्टार्ट होगा और सात मार्च 2022 तक इस फॉर्म को भरा जाएगा। ठीक है, तो अगर आप टेन प्लस टू कर लिए हैं तो आप इसको भर सकते हैं। और SSC CHSL के बारे में आगे क्या योग्यता है क्या नहीं है वो भी हम लोग इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे। लेकिन दोस्तों, मैं सबसे पहले बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले यहाँ पे जितने भी सारे आगामी सरकारी परीक्षाएँ हैं पूरे देश भर के, चाहे वो एसएससी के एग्ज़ाम्स हो, रेलवे के एग्ज़ाम्स हो, BANKING के एग्ज़ाम्स हो, डीआरडीओ के एग्ज़ाम्स हो, डिफेंस के एग्ज़ाम्स हो, या अन्य किसी भी स्टेट लेवल के एग्ज़ाम्स हो, सभी की जानकारी हमारे चैनल ExaMania NotiBox की ओर से दी जाती है। ठीक है, तो ज़रूर इसको ये कर लें। और साथ ही देखिए मल्टीटास्किंग का भी मैं थोड़ा सा बता देना चाहूँगा कि एमटीएस का जो फॉर्म जो स्टार्ट होगा ऑनलाइन वो 22 मार्च से स्टार्ट होगा और ये 30 अप्रैल तक चलेगा, जबकि इसका एग्ज़ाम जून में होने की संभावना जताई गई है। ठीक है, तो ये था। और भी बहुत सारे यहाँ पे देख सकते हैं कैलेंडर आप जो इसमें से है, जैसे कि SSC selection post phase ten का जो होगा वो एडवर्टाइजमेंट 10 मई को आएगा। ये सारा चीज़ देख सकते हैं। वैसे कैलेंडर का जो है वो मेरे इस चैनल में डाला हुआ है, ये जो पूरा जो टेंटेटिव कैलेंडर है उसका मेरे चैनल में मैंने वीडियो बनाकर डाल दिया है।
उसको आप देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए और जानते हैं कि SSC CHSL के बारे में कि ऑनलाइन फॉर्म तो आपका एक फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा भराना और सात मार्च तक चलेगा, जबकि सी एच एस एल का एग्ज़ाम आपका मई में होने जा रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं, देखिए आगे अगर इस नोटिफिकेशन को हम लोग पढ़ें तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि SSC the staff selection commission यानी SSC will release the notification of SSC CHSL ten two thousand twenty two on February एक दो हज़ार बाईस, यानी एक फरवरी 2022 से इस फॉर्म को भराना स्टार्ट हो जाएगा। Application forms will be available till सात मार्च तक, जैसा कि मैंने अभी बताया था कि सात मार्च तक आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। The SSC CHSL tier one test will be held tentatively in May, और बताया अभी कि मई में इसका एग्जाम होगा, <coughs> ठीक है। It will be available in PDF format on the official website. तो इसका नोटिफिकेशन जैसे आएगा तो पीडीएफ फॉर्मेट में आपको मिलेगा, ठीक है। आगे यहाँ पे कहा जा रहा है it will be available in PDF format in its official website. This this SSC CHSL दो हज़ार बीस इक्कीस exam notification is for the lower division clerk. तो ये जो सी एच एस एल का फॉर्म जो अप्लाई होता है, इसके बाद जो हमें पोस्ट मिलता है वो एल डी सी का पोस्ट मिलता है, यानी लोअर डिवीजन क्लर्क का पोस्ट मिलता है। साथ ही पोस्टल असिस्टेंट का हमें पोस्ट मिलता है, सॉर्टिंग असिस्टेंट का इसमें पोस्ट मिलता है, डेटा एंट्री ऑपरेटर पोजीशन, ये सब सारा चीज़ मिलता है। The number of SSC CHSL vacancies is expected to exceed to exceed a total of four thousand. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि लगभग इसमें इस साल का जो वैकेंसी रहेगा वो चार हज़ार या उससे ज़्यादा रह सकता है, ये कहा जा रहा है। एलिजिबिलिटी क्रिएटर क्राइटेरिया तो मैंने बता दिया है कि all aspirants candidates for the CHSL 2022 must meet the eligibility criteria according to the CHSL age limit. Application must be between the अठारह से सत्ताईस साल यहाँ पे मांगा गया है। The upper age limit will be relaxed by पाँच साल। तो जो एस सी एस टी के होंगे उन्हें पाँच साल उसमें लिमिट मिलेगा, एज लिमिट में थोड़ा सा इनको छूट मिलेगा पाँच साल का, जबकि जो ओबीसी में आएंगे उन्हें तीन साल का और पीडब्ल्यूडी में आएंगे उन्हें दस साल का छूट मिलेगा। आगे यहाँ पे लिखा है a candidate must be a citizen of India. अब भारतीय होने चाहिए, नेपाल के होने चाहिए या भूटान के होने चाहिए। Candidates who are not Indian citizens must have a certificate of eligibility issued by the Indian government in order to take the exam. यहाँ पे देखिए कह दिया गया है कि a pass certificate from the recognised board और university in class twelve is the minimum education qualification, यानी क्लास ट्वेल्व आपका पास आउट होना चाहिए। Candidates who are in their twelfth class can apply if they can show proof of their educational qualification as well as तो as well as document evidence from the board. यानी ये कहा जा रहा है कि अगर आप पास आउट नहीं है, अगर आप पासिंग है तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन जब आपका जब यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह होगा तब आपको ये सारा चीज़ दिखाना पड़ सकता है। ठीक है, एग्ज़ाम पैटर्न का बात करें, there are three levels of SSC CHSL exam. यहाँ पे तीन लेवल में एग्ज़ाम होगा। एक टीयर वन होगा, ठीक है, जो एक घंटा का आपको समय मिलेगा। एक घंटा में आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के कुल सौ प्रश्न होंगे, जिसमें इंग्लिश रहेगा, GENERAL KNOWLEDGE के क्वेश्चन रहेंगे, जनरल इंटेलिजेंस रहेगा यानी रीजनिंग रहेगा और मैथ्स रहेगा। ठीक है, पाँच चार सेक्शन रहेगा। ठीक है, यहाँ पे पाँच लिख दिया है, चार सेक्शन होगा। उसके बाद जब आप टीयर वन क्वालिफाई कर जाएंगे तो आपका टीयर टू होगा और tier two will be of descriptive paper. ये डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा यानी निबंध लेटर वगैरह लिखने का होता है, जिसमें टोटल हंड्रेड नंबर का होता है, विथ एक टाइम लिमिट दिया जाएगा एक घंटा का। एक घंटा में आपको दो लेटर लिखना होगा। उसका जब इसे भी आप पास आउट कर लेंगे उसके बाद आपका टीयर थ्री होगा। टीयर थ्री में क्या होता है, टाइपिंग स्पीड टेस्ट होता है। ठीक है, तो टी एस टी लिया जाएगा, टाइपिंग स्पीड टेस्ट, इसमें आपको पास करना होगा। जैसे आप इसमें पास करेंगे उसके बाद the candidate typing skill test will be examined in the final phase. ये आपका फाइनल फेज होगा, विच इज स्किल टेस्ट, जिसी को इसी को स्किल टेस्ट कहा जाता है, for the L D C, J S A और postal assistant and sorting assistant positions. The skill test will take ten minutes to complete, और स्किल टेस्ट में आपको दस मिनट दिया जाएगा पूरा कंप्लीट करने के लिए। ठीक है, यानी टाइपिंग टेस्ट में। आगे इसमें थोड़ा सा और कहा जा रहा है कि the SSC CHSL is government recruitment है, exam held in India, India में इसे किया जाता है। Hire people with the higher secondary जो टेन प्लस टू कर चुके हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। इन वेरियस गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में आपको यहाँ पे जॉब लगने जा रहा है। A huge number of people apply for the position of CHSL। बहुत सारे पीपल जो है इसमें अप्लाई करते हैं प्रत्येक साल। द सैलरी रेंजेस आपका इसमें रहता है उन्नीस हज़ार से लेकर नब्बे हज़ार पर मंथ तक for selected individuals depending on the position. अब जिस पोजीशन में रहते हैं उस अनुसार आपका सैलरी बनता है। तो जो भी इसमें खास था वो मैंने बता दिया है दोस्तों। ठीक है, उम्मीद करता हूँ मैं आपको बेहतर तरीक़ा से सीएचएसएल के बारे में बता पाया। और एक तारीख से फॉर्म भराना स्टार्ट होगा तो ज़रूर भरें। साथ ही हमारे चैनल में पहली बार विजिट करें तो ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, तो यहीं पे अपने इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।